BA BSc 2021 परीक्षा। अगर आप बीएससी के हो, चाहे BA के स्टूडेंट हो, first year, second year, third year, किसी भी क्लास में पढ़ते हो, किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, आपको आपके एग्ज़ाम में किस तरह कॉपी में लिखना है जिससे आपको टीचर देखकर ही नंबर दे देगा। पचासी प्रतिशत अंक ला सकते हैं आप इस तरीके को फॉलो करके। तो आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है, आपको तरीका देखना है किस तरह आपको लिखना है, टीचर देखकर जिससे चौंक जाए और आपको अच्छे नंबर दे दे। चाहे आप बीएससी फर्स्ट ईयर में ही हो, अभी तक आपने बीएससी का एग्ज़ाम दिया ही नहीं हो और दे दिया हो तब भी देखना, आपको इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आप सभी को पता है हम BA और बीएससी के लिए एग्जाम में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं 2021 के लिए वो अपलोड करते हैं, अपलोड भी कर दिए हैं काफ़ी पेपरों के, तो जाके देख लेना चैनल पर, प्ले लिस्ट सभी की बनी हुई है। अब इस वीडियो में हम आपको बताते हैं एग्जाम में आपको किस तरह कॉपी में लिखना है जिससे टीचर देखकर चौंक जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करना और अपने सभी दोस्तों में शेयर करना, जिससे सभी दोस्तों को पता चले BA और BSc EXAM में कैसे कॉपी लिखी जाती है। और आप चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे सभी को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और जो भी अपडेट आए सबसे पहले पता चल जाएगा। अब मैं आपको तरीका बता देता हूँ किस तरह आपको कॉपी में लिखना है। ये देखिए, आपको क्या करना है, चाहे BA हो चाहे बीएससी, दोनों में आपको फॉलो करना है ये तरीका। जैसे आपका क्वेश्चन आता है, आपको यहाँ पे जमाना है क्वेश्चन और नीचे आपको लिखना है आंसर। यहाँ पे आपको डॉट डॉट भी आप लिख सकते हैं, चाहे आप क्वेश्चन लिख सकते हैं। क्वेश्चन लिखना मत, मेरी बात मानो तो आपको क्वेश्चन जमाना है। एक जैसे क्वेश्चन एक है, दो है, ये लिख देना। उसके बाद यहाँ पे आंसर लिखना है। आपको मेन बात का ध्यान रखना है, जब मैंने लिखा है उसको आपको पढ़ना है। जैसे क्वेश्चन कोशिका पर टिप्पणी आ गई आपके पेपर में, आपको क्वेश्चन लिखना नहीं है कॉपी में। यहाँ पे आपको आइडिया दिखाया है मैंने, क्वेश्चन यहाँ पे जमाना है, एक संख्या है, दो संख्या, जितनी भी संख्या डालनी है, आंसर लिखना है, कोशिका पर टिप्पणी। अब आपको यहाँ पर देखना है जो कोशिका है उसकी इंग्लिश में कोशिका को क्या कहते हैं, जैसे सेल, फिर आपको सेल लिख देना है कोष्टक में, फिर यहाँ पे कोशिका लिख देना है हिंदी में, फिर आपको निशान लगा देना है, फिर आपको यहाँ से उत्तर लिखना है। यहाँ पे देखिए, देखिए आपको कहाँ से उत्तर लिखना है। आपको जैसे आपने ये लिख दिया सेल बायोलॉजी, या फिर सॉरी आपने लिख दिया सेल और यहाँ पे कोशिका कोष्टक में, तो आपको इस लाइन में उत्तर नहीं लिखना, आपको यहाँ से इसी शब्द में यहाँ से लाइन में स्टार्ट करना है, यहाँ से लिखना है, आपको यहाँ से लिखें। याद रखना है ये पॉइंट, क्योंकि इस पॉइंट का बहुत असर पड़ता है जो कॉपी जांच करने वाला टीचर होता है उसके ऊपर। एक या दो लाइन में साफ साफ उत्तर लिखें, एक या दो लाइन या फिर तीन लाइन में जो आपका उत्तर है उसको साफ साफ शब्दों में लिखें, जिससे जो कॉपी जांच करने वाला है वो आकर्षित आपकी तरफ हो जाए। उसके बाद आपको क्या करना है, बीच में जो अंग्रेजी शब्द का उपयोग करना है, आपको ज़्यादातर ध्यान रखना है, आपको पचासी प्रतिशत अंक चाहिए ना प्रत्येक पेपर में, तो आपको अंग्रेजी शब्दों का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा करना होगा। जैसे कोशिका जहाँ जहाँ आता है उसके बगल में कोष्टक बना के आपको सेल ज़रूर लिखना है।
क्या लिखना है? सेल, जिससे जो कॉपी जांच करने वाले को पता चलेगा इसको अंग्रेजी में भी आता है। यहाँ पे फिर आपको नंबर जमाना है कौन सा, जैसे यहाँ पे कोशिका पर टिप्पणी लिखनी है ना, कोशिका की परिभाषा यहाँ पे हो गई, जैसे कोशिका की खोज सोलह सौ पैंसठ में रॉबर्ट हुक द्वारा की गई, ये सब कुछ यहाँ पे लिख देना। शरीर की क्रियात्मक और सकारात्मक इकाई को कोशिका कहते हैं। इस ये दो प्रकार की होती है, यहाँ आपको दो प्रकार की, जैसे यहाँ पे लिख देना दो प्रकार की होती है, फिर एक यहाँ पे लिखनी है कोशिका, यहाँ पे जैसे जंतु कोशिका, पादप कोशिका जो भी है, यहाँ पे एक और दूसरी हेडिंग जमानी है, दो जमा ली, पहली और दूसरी। फिर आपको यहाँ पे लिखना है पहला पॉइंट लगा के जंतु कोशिका, जंतु कोशिका लिखना है आपको, फिर उसमें लिखना है। और लास्ट लास्ट में आपको क्या करना है, जंतु कोशिका और पादप कोशिका, जितने भी प्रकार की कोशिका होती है, दो प्रकार की, तीन प्रकार की, चार प्रकार की, सबको आपको यहाँ पे लिखना है। एक दो तीन, जितना भी आपका क्वेश्चन खत्म हो जाए उसके बाद क्या लिखना है, अंग्रेजी में कोशिका का परिचय बिल्कुल शॉर्ट तरीके से एक लाइन में आपको कोशिका का परिचय देना है। शरीर की सकारात्मक क्रियात्मक इकाई को हम अपने विचारात्मक रूप से कोशिका कहते हैं। और आपको क्या करना है, नीचे पॉइंट भी अंग्रेजी में, नीचे आप जैसे ये परिचय लिखते हैं उसमें आपको अंग्रेजी शब्दों का प्रयोग करना है। अगर आप इस तरीके को फॉलो करते हो प्रत्येक क्वेश्चन में तो आपको अच्छे नंबर 100% मिलेंगे, 85% अंक प्राप्त कर सकते हैं अगर आप पूरे क्वेश्चन करके आएंगे और आप इस तरीके को फॉलो करेंगे। अगर आपको तरीका अच्छा लगा हो तो कमेंट करके बताना। साफ सफाई का आपको विशेष ध्यान रखना है बीएससी में, और अंग्रेजी में ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड लिखने की कोशिश करें। उत्तर यहाँ से लिखें और यहाँ पे लाइन में पहले उत्तर लिख दें, उसके बाद आपको हेडिंग जमानी है। हेडिंग आपको विस्तार पूर्वक लिखनी है। हेडिंग लगा के, हेडिंग जैसे ही लिखा जंतु कोशिका, फिर उसके बाद आपको यहाँ पर उत्तर लिखना है। जंतु में पाई जाने वाली कोशिका जंतु कोशिका, पादप कोशिका, पादप में पाई जाने वाली पादप कोशिका। अंत में आपको यहाँ से लास्ट का जो परिचय होता है वो देना है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करना और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करना। वीडियो एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।